नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, मंगलवार को भूल कर भी ये तीन काम ना करें, क्योंकि इससे घर में भयंकर कंगाली आती है। वो तीन काम कौन से हैं, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, मंगलवार का दिन हनुमान जी की उपासना के लिए सर्वोत्तम माना जाता है और इस दिन भक्तों का अंबार लगा रहता है। बजरंग बली को प्रसन्न करने के लिए कोई मंत्र का जाप करता है तो कोई चालीसा का पाठ करता नजर आता है। लेकिन मंगलवार को कुछ ऐसे काम भी होते हैं जो बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए। इन कामों को करने से हनुमान जी रूठ जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि मंगलवार को क्या काम करना सबसे अशुभ माना जाता है। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, श्रृंगार का सामान ना खरीदें। दोस्तों, मंगलवार के दिन सौंदर्य प्रसाधन खरीदने से माना जाता है कि वैवाहिक संबंधों में दरार आ जाती है। दोस्तों, सौंदर्य प्रसाधन खरीदने के लिए सोमवार और शुक्रवार का दिन सबसे उपयुक्त माना जाता है। इस दिन खरीदे गए मेकअप के सामान से सौभाग्य में वृद्धि होती है। नंबर दो, दूध से बनी चीजें ना खरीदें। दोस्तों, मंगलवार को दूध से बनी मिठाइयाँ बिल्कुल भी खरीदनी नहीं चाहिए। दूध को चंद्रमा का कारक माना गया है। चंद्रमा और मंगल एक दूसरे के धुर विरोधी हैं, इसलिए मंगलवार के दिन ना ही दूध से बनी चीजों का प्रयोग करना चाहिए और ना ही इन्हें दान देना चाहिए। नंबर तीन, मांस और मदिरा से दूर रहें। दोस्तों, इस दिन भूल कर भी मांस खरीदना नहीं चाहिए और ना ही उसका सेवन करना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति के कुटुंब पर विपत्ति आ सकती है। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए, ताकि भविष्य में आने वाली हमारी सभी वीडियोस को आप आसानी से देख सकें। दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।